नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। आप सभी का स्वागत है hindidevtuts पर और हम पढ़ रहे हैं bootstrap4, वो भी बिल्कुल अपनी लैंग्वेज हिंदी पर। और आज बात होगी Grid System के बारे में। अगर आपको Grid System के बारे में नहीं पता तो इससे पहले हमने दो सीरीज बनाया था bootstrap3 के ऊपर। आप वो सीरीज एक बार पहले देख लें, उसका Grid System देखें, उसके बाद में इस वीडियो को फॉलो करें। Bootstrap के नए Grid System में पहले से काफ़ी चेंजेस किए गए हैं, जिसमें कि एक ब्रेकिंग पॉइंट चेंज हुआ है। बाकी लगभग bootstrap3 के साथ bootstrap4 का ग्रिड जो है वो इक्वल है। चलिए थोड़ा डिटेल्स में जानते हैं। अगर आपने bootstrap3 का Grid System यूज किया होगा तो आपको पता ही होगा कि रो और कॉलम को मिला के Grid System बनाया जाता है। एक रो में 12 कॉलम होते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं, टॉप टू बॉटम अगर हम लोग जाते हैं तो उसे हम लोग कॉलम कहेंगे और लेफ्ट टू राइट अगर हम लोग जाएंगे तो उसे रो कहेंगे। और एक रो के अंदर में 12 कॉलम ही रह सकते हैं। हम अपने वेबसाइट के लेआउट को रो के हिसाब से डिज़ाइन करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं 12 कॉलम का एक रो लूँगा तो यहाँ पे नंबर 1 कॉलम से स्टार्ट करके आखिर यहाँ तक नंबर 12 कॉलम तक जाएगा। इसका मतलब अगर आप एक रो लेते हैं और उसे 12 कॉलम का डिफाइन करते हैं तो स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक लेफ्ट टू राइट पूरा कवर करेगा। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें दो कॉलम की वेबसाइट लेआउट की ज़रूरत पड़ती है। तब मैं चाहूँ तो लेफ्ट साइड में 6 कॉलम और राइट साइड में 6 कॉलम लेके मैं ऐसा लेआउट बना सकता हूँ, क्योंकि एक रो में 12 ही कॉलम रह सकते हैं। तो अगर मैं लेफ्ट में 6 लूँगा और राइट में 6 ही बचेंगे। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि लेफ्ट साइड में हमने 6 कॉलम लिया है और राइट साइड में हमने 6 कॉलम लिया है। कभी-कभी ऐसे भी ज़रूरत होता है कि आपको लेफ्ट साइड में ज़्यादा कॉलम्स चाहिए और राइट साइड में एक छोटा सा साइड बार चाहिए। तब आप लेफ्ट साइड में 8 कॉलम्स ले सकते हैं और राइट साइड में बाकी जो 4 कॉलम बचे उसे हम ले सकते हैं। लेफ्ट साइड में हम कंटेंट एरिया बना सकते हैं और राइट साइड में हम एक साइड बार बना सकते हैं। तो यहाँ पे 8 कॉलम्स और 4 कॉलम्स दोनों मिला के 12 कॉलम्स, टोटल एक रो में 12 ही होने चाहिए। अब सेम चीज़ को अगर हम मोबाइल में देखेंगे तो ये थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। जो 12 कॉलम रहेगा वो 12 ही रहेगा मोबाइल में, लेकिन जो हमने नॉर्मल डेस्कटॉप साइज में जो 6 कॉलम लिया था वो जब मोबाइल वर्जन पे आएगा तो वो पूरा मोबाइल को कैप्चर करेगा। ब्रेकिंग पॉइंट के ज़रिए ये आपको फुल्ली responsive का फीचर्स देगा। यहाँ पे आप राइट साइड में देख सकते हैं मोबाइल में इस तरह का एग्जाम्पल होगा। पहला जो 12 कॉलम था डेस्कटॉप में वो 12 ही रहेगा, उसके बाद जो 6 था वो पूरा 12 पे कन्वर्ट हो जाएगा, फिर दूसरा जो 6 था उसके नीचे आ जाएगा। इसका मतलब अगर हमने 6 6 12 लिया था डेस्कटॉप में तो एक रो में आ रहा था, लेकिन जब वो मोबाइल स्क्रीन पे आ जाएगा तो वो उसे डिवाइड करके 6 6 एक उसके नीचे एक रखेगा। इस तरह से Bootstrap 4 का जो Grid System है आपको फुल्ली responsive का फीचर्स देगा। और ये जो मोबाइल में आपको स्टैक के हिसाब से दिखा रहा है, एक के ऊपर एक या एक के नीचे जो एक दिखा रहा है, अगर हमने सिक्स सिक्स लिया, इसे ब्रेकिंग पॉइंट के जरिए Bootstrap का Grid System कंट्रोल करती है। अब हम जानेंगे कि Bootstrap 4 में चार ब्रेकिंग पॉइंट होते हैं। फिलहाल Bootstrap 4 में एक और ब्रेकिंग पॉइंट को मिलाया गया है, मतलब पांच ब्रेकिंग पॉइंट अभी होते हैं। Bootstrap 4 के मदद से हम किसी भी स्क्रीन साइज के लिए website का लेआउट बना सकते हैं, जिसे Bootstrap में ब्रेकिंग पॉइंट कहा जाता है। और यहाँ पे सबसे पहले एक्स्ट्रा स्मॉल डिवाइस के लिए, दूसरा है स्मॉल डिस्प्ले के लिए जो कि नॉर्मल मोबाइल का जो साइज होता है, और तीसरा है मीडियम डिस्प्ले साइज के लिए जैसे कि टैब और पुराने ओल्ड कंप्यूटर के स्क्रीन, और आखिरी है लार्ज स्क्रीन और एक्स्ट्रा लार्ज डिस्प्ले के लिए जो बड़े मॉनिटर होते हैं या 4K monitor होते हैं उसके लिए। आगे में चल के हम इनके क्लासेस के बारे में जानेंगे कि आपको अगर Bootstrap 4 में Grid System लगानी है, ब्रेक पॉइंट लगानी है, तो आपको उसके स्पेशल क्लासेस लगाने होते हैं। Bootstrap 4 के अंदर में five types of class prefix है डिफरेंट साइज के कॉलन बनाने के लिए, जैसे कि कॉल एक्सेस, ये है एक्स्ट्रा स्मॉल डिस्प्ले के लिए जिसका स्क्रीन साइज लेस देन 34 em होता है। दूसरा है col S M for smaller display, screen size है 34 em और उससे ऊपर। तीसरा है col M D for medium display, screen width है 48 em और उससे ऊपर। चौथा है col L G for larger display, screen width है 62 em and उसके ऊपर। पांचवा है कॉल एक्सएल, ये है एक्स्ट्रा लार्ज डिस्प्ले के लिए जैसे कि 4K TV या फिर 4K monitor, screen width 75 em और उसके ऊपर। तो मैं आपको फिर से एक बार बता दूं कि कॉल एक्सेस हम तभी लगाते हैं जब हमें कोई छोटा स्मॉल डिस्प्ले के लिए स्क्रीन साइज के लिए लेआउट बनानी होती है। कॉल एसएम कब लगाते हैं? जब हमें स्मॉलर डिस्प्ले मतलब मोबाइल स्क्रीन के लिए जब हमें ऑप्टिमाइज करनी होती है। कॉल एमडी ये मीडियम साइज स्क्रीन के लिए लगाया जाता है जैसे कि टैब या फिर पुराने ओल्ड कंप्यूटर के स्क्रीन साइज।
कॉल एल जी ये अब हम तब लगाते हैं जब हमें लार्जर डिस्प्ले जैसे कि डेस्कटॉप मॉनिटर के लिए। कॉल एक्सएल ये एक्स्ट्रा लार्ज डिस्प्ले के लिए जैसे कि 4K मॉनिटर या बड़ा मॉनिटर के लिए या बड़ा स्क्रीन साइज के लिए हम लोग ऑप्टिमाइज करने के लिए कॉल एक्सएल का इस्तेमाल करते हैं, जिसका साइज 75 em या फिर उससे ऊपर होता है। तो लगभग हमने थ्योरी के हिसाब से Grid System समझ लिया है। अब बारी है कोड करने की। सेम चीज़ प्रैक्टिकली हम उसे करके देखेंगे। तो उम्मीद है आप सभी को आज का ये एपिसोड अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप सीख पाएँ वेब डिज़ाइन, वेब डेवलपमेंट और यूट्यूब ट्रेनिंग, वो भी बिल्कुल हिंदी में। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। बाय बाय दोस्तों।